दोस्तों, इंडिया में सरकारी नौकरियों का हाल तो आपको पता ही है, कितना ज़्यादा कंपटीशन बढ़ गया है। ऊपर से भ्रष्टाचार, राजनीति के कारण जॉब मिलना कितना मुश्किल हो गया है। लोग एमबीए, इंजीनियरिंग करके स्वीपर की जॉब के लिए अप्लाई कर रहे हैं, पीएचडी वाले प्यून की जॉब के लिए अप्लाई कर रहे हैं। एक हज़ार से दो हज़ार पोस्ट के लिए बीस से पच्चीस लाख स्टूडेंट अप्लाई करते हैं। इसका मतलब ये नहीं है कि आप जॉब ही मत कीजिए। अगर आपका ड्रीम है आईएएस बनना, आईपीएस बनना, आर्मी में जाना या कोई गवर्नमेंट ऑफिसर बनना, अगर आपका पैशन है तो उसके लिए जी जान से लग जाइए। लेकिन अगर आप सिर्फ पैसों के लिए जॉब के पीछे भाग रहे हैं तो शायद आपको कड़वा लगे, लेकिन आप गलत दिशा में जा रहे हैं। और यही हो रहा है। 80 परसेंट से भी ज्यादा स्टूडेंट्स पैसा को देखकर जॉब के पीछे भागते हैं। मान लीजिए उनको नौकरी मिल भी गई, फिर जब वे अपनी सैलरी से खुश नहीं होते तो ज्यादा पैसा कमाने के लिए घूस, घपला आदि का सहारा लेते हैं। और यही मुख्य कारण है हमारे देश में भ्रष्टाचार बढ़ने का। और अगर आपको जॉब नहीं मिला तो आपका कितना ज्यादा समय और पैसा जॉब प्रिपरेशन में चला जाता है, शायद आपको अंदाजा नहीं है। मान लीजिए कि आपने बीस से इक्कीस की उम्र से जॉब की तैयारी करनी शुरू की है तो आपको नौकरी मिलने में पाँच से छह साल तो आराम से लग सकते हैं। कई लोग तो ऐसे भी हैं जो पैंतीस से चालीस साल के हो चुके हैं, फिर भी अभी तक गवर्नमेंट जॉब की तैयारी में लगे हैं। जॉब की वैकेंसी निकलती है, फॉर्म भरा जाता है, फिर कई बार एग्जाम होने में कई महीने चले जाते हैं। इंडिया में कई बार तो ऐसा भी हुआ है कि रिजल्ट आने में कई साल लग गए। इसके अलावा कई जगहों पर पोस्टिंग में भ्रष्टाचार होता है। ऐसे में अगर आप सिर्फ गवर्नमेंट जॉब के भरोसे बैठे हैं तो आप अपने लाइफ के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं। इन्हीं सब के कारण आज इंडिया में berojgari की इतनी बुरी हालत है जितने की पिछले पैंतालीस सालों में भी नहीं थी। Unemployment रेट 6.5 परसेंट से भी ऊपर चला गया है, जो कि बहुत ज्यादा है। और ये इसी कारण है क्योंकि लोग गवर्नमेंट जॉब के पीछे भाग रहे हैं और गवर्नमेंट जॉब को ही नौकरी मानते हैं। Students प्रोटेस्ट कर रहे हैं, फिर भी उनको जॉब नहीं मिल पा रही। इसमें गलती सरकार की भी नहीं है क्योंकि वो हर किसी को जॉब नहीं दे सकते। जितने सीट्स खाली होंगे उतने ही जॉब दे पाएंगे। भारतीय युवाओं में berojgari कोविड के दौरान 40 परसेंट तक पहुंच गई थी और अभी भी ये 25 परसेंट से ज्यादा है। इसका मतलब ये है कि हर चौथा भारतीय युवा बेरोजगार है। समय तो बर्बाद होता ही है, इसके साथ साथ आपका बहुत ज्यादा पैसा भी बर्बाद होता है। अगर आप घर से कहीं बाहर रहकर तैयारी कर रहे हैं तो आपको तीन चार हजार महीने का किराया लगभग लगता ही है। और अगर कोचिंग कर रहे होंगे तो उसका फीस अलग से। अगर आप इतने पैसों का फिफ्टी परसेंट भी कहीं इन्वेस्ट करते हैं, कहीं बिजनेस में लगाते हैं, तो आप अपनी साइड इनकम शुरू कर सकते हैं। साथ ही आपको पता ही होगा कि technology, artificial intelligence, robotics, machinery etcetera कितनी तेजी से बढ़ रहे हैं, जिसके कारण गवर्नमेंट जॉब्स कम हो रहे हैं। सरकार भी प्राइवेटाइजेशन को बढ़ावा दे रही है, चाहे वो बिजली विभाग हो, सड़क डिपार्टमेंट हो, एयर इंडिया हो, रेलवे हो। ऐसे में अगर आप गवर्नमेंट जॉब की तरफ भागोगे तो आपको ही प्रॉब्लम होगा। मैं आपको डीमोटिवेट नहीं कर रहा। अगर आपका ड्रीम है, लक्ष्य है कि मुझे गवर्नमेंट जॉब ही करना है, तो आप उसमें तन मन धन लगा दीजिए, जी जान से लग जाइए। आपको कंपटीशन से कोई मतलब नहीं होना चाहिए, बस आपको अपना एक पोस्ट नजर आना चाहिए। आपका फोकस सिर्फ अपने सीट पर होनी चाहिए, उसके लिए चाहे जितना भी मेहनत करना पड़े। लेकिन मैं एक बार फिर से कहूंगा कि पैसों को देखकर गवर्नमेंट जॉब की तरफ ना भागें। तो इसका सोल्यूशन क्या है, हम कैसे berojgari को खत्म कर सकते हैं या अपने लाइफ को कैसे बेहतर बना सकते हैं, इनकम कैसे कर सकते हैं, हम इसके बारे में भी बात करेंगे। समय के साथ दुनिया इतनी बदल चुकी है कि अब जमाना डिग्री या परसेंट का नहीं रहा। आज के डेट में अगर आपको एक अच्छा जॉब चाहिए, अच्छा करियर चाहिए, अच्छी इनकम चाहिए, तो आपके अंदर वो स्किल होनी चाहिए डिग्री मायने नहीं रखता, क्योंकि डिग्री हर कोई लेके घूम रहा है। आज के डेट में कंपनियां, ऑर्गेनाइजेशन या जो भी सेक्टर है वो स्किल को देखते हैं। तो आज हम इन्हीं स्किल के बारे में बात करेंगे जो आपके करियर को चमका सकते हैं, जिन्हें आप स्कूल या कॉलेज के दौरान सीख सकते हैं। अगर आप ग्रेजुएशन कंप्लीट कर लिए हैं तो भी आप इन स्किल को आराम से सीख सकते हैं। आने वाला समय स्किल्स का है। आने वाले दिनों में आपकी डिग्री को देखकर जॉब नहीं दिया जाएगा, बल्कि आपके स्किल्स के बेसिस पर आपको जॉब मिलेगा। गूगल जैसी बड़ी कंपनियां स्किल्ड लोगों को हायर करती हैं, भले ही वो कम एजुकेटेड हों। आगे हम कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट स्किल्स के बारे में डिस्कस करेंगे जो आप कॉलेज के दौरान सीख सकते हैं और अपने फ्यूचर को सही राह पर ले जा सकते हैं। टेक्निकल स्किल्स, इसमें आप app development, web development, game development, three और एनिमेशन डिजाइनिंग आदि सीख सकते हैं। इसके लिए आपको किसी कॉलेज या यूनिवर्सिटी ज्वाइन करने की जरूरत नहीं है, आप इन्हें घर पर बैठकर ऑनलाइन सीख सकते हैं। यूट्यूब पर आपको कई फ्री वीडियोस मिल जाते हैं और अगर आप पैसे खर्च करना चाहते हैं तो ऐसे कई वेबसाइट्स हैं जो इन कोर्सेज को कराते हैं, आप वहां से इन्हें लर्न कर लीजिए। इसी प्रकार मीडिया स्किल्स जैसे video editing, cinematography, script writing, SEO या digital marketing, content creation, blogging, affiliate marketing, data entry jobs, ये ऐसे स्किल्स हैं जिन्हें अगर आप लर्न कर लेते हैं तो मैं आपको लिख के दे सकता हूं कि आप खाली नहीं बैठेंगे, क्योंकि ये बहुत ज्यादा डिमांडिंग स्किल्स है जो स्कूल या कॉलेजों में नहीं सिखाया जा रहा, लेकिन बदलते वक्त और टेक्नोलॉजी के साथ इनकी जरूरत उतनी ही ज्यादा बढ़ती जा रही है। इसी प्रकार Soft Skills जैसे कम्युनिकेशन स्किल्स, इसमें आप सीख सकते हैं public speaking, group discussion, interview, conversation, ये ऐसे स्किल्स हैं जो आपको काम आने ही आने हैं। मैनेजमेंट स्किल जैसे work management, time management, organisation management, team management, कंपनियों को इनकी जरूरत पड़ेगी ही पड़ेगी। Problem solving skills, marketing skills जैसे email marketing, social media marketing, business marketing, advertising, influencer marketing, सभी ऑर्गेनाइजेशन, कंपनियां या गवर्नमेंट ऑफिसेज सब ऑनलाइन हो चुके हैं और सबको अलग अलग तरीके से इनकी नीड होती है। अगर आप ये सब स्किल सीख लेते हैं तो आपको जॉब ढूंढने की जरूरत नहीं होगी। टीचिंग स्किल्स, टीचिंग भी ऑनलाइन आ चुका है। बहुत सारे ऐप्स या वेबसाइट्स में आप ऑनलाइन टीच कर सकते हैं। पार्ट टाइम या फुल टाइम काम करके आप अच्छे खासे इनकम कर सकते हैं। गवर्नमेंट जॉब में आप जितना समय और पैसा लगाएंगे उससे कम समय, पैसा और मेहनत में आप इन स्किल्स को सीख सकते हैं और अपनी अर्निंग स्टार्ट कर सकते हैं। इस वीडियो में हमने जितने भी स्किल्स बताए हैं वो बहुत ज्यादा हाई डिमांडिंग स्किल्स हैं। इन स्किल को जल्द से जल्द सीख लीजिए। अगर आप इनमें से किसी एक स्किल में भी महारत हासिल कर लेते हैं तो आपको जॉब ढूंढने की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि कंपनियां भूखी हैं ऐसी स्किल के लिए। इस वीडियो को बनाने का हमारा मकसद यही था कि आप अपने समय का सही यूज करें, स्किल सीखें, अपनी अर्निंग स्टार्ट करें। ऐसा ना हो कि समय निकल जाने के बाद आप बाद में पछताएं। अगर वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।